हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the Hindu NEWS ANALYSIS में। इस the Hindu NEWS ANALYSIS के माध्यम से हम लोग न्यूज़ को एनालिसिस करने के साथ साथ current affairs और मेन फोकस अभी जो आपकी अंडरस्टैंडिंग को लेकर मैं बता रहा हूं, जहां पर आप इंग्लिश के वोकैब को भी सीखते हैं, तो हम लोग ये सारी चीज़ों को यहाँ पे कवर करते हैं। दो तीन सबसे महत्वपूर्ण बात इस एनालिसिस क्लास में जो आपको ध्यान रखनी चाहिए पढ़ते समय, एक इसका मेन मोटिव होना चाहिए कि न्यूज़ को कैसे आप एनालाइज करके अपने अंदर वो चीज़ डालने की कोशिश करें। साथ ही साथ चूंकि यहाँ का मेन मोटिव हमारा इंग्लिश सिखाना भी है, तो इंग्लिश के Grammar के रूल्स भी हम लोग यहाँ से पढ़ते हैं, वोकैब को भी देखते हैं, और कुछ जो इंपॉर्टेंट फ्रेजेस जैसे नए नए फ्रेज जो यूज़ किए जाते हैं उन सारी चीज़ों पर फोकस करते हैं। तो इन सब बातों को ध्यान रखिएगा और हमेशा इस सेशन को आप लोग कंप्लीट एंड तक इसको अटेंड करिएगा और अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर भी करिएगा ताकि वो चीज़ें सबको ये हेल्पफुल हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस डेली NEWS ANALYSIS के तहत द हिंदू का कुछ इंपॉर्टेंट कलेक्शन या न्यूज़। शुरुआत करते हैं हम लोग सबसे शानदार कोटेशन के साथ। क्या लिखा है ध्यान दीजिएगा। ऑलवेज बियर इन माइंड, है ना, बहुत ही शानदार लाइन लिखा रहता है। Always bear in mind that your own resolution. Resolution का मतलब होता है आपका दृढ़ या संकल्प। हमेशा इस बात को अपने दिमाग में रखिए दैट योर ओन रेजोल्यूशन, यानी आपकी अपनी जो दृढ़ संकल्प है, आपकी अपनी जो आ, किसी काम के प्रति जो डेडिकेशन है टू सक्सीड, वही आपको सफलता तक पहुंचा के ले जाती है। Is more important than any other. ये दुनिया के हर चीजों से क्या है, ज्यादा महत्वपूर्ण है। यानी इसको सिंपल भाषा में कहें तो आप ऐसा कह सकते हैं कि दुनिया में जितनी भी तमाम तरह की चीजें हैं, फैक्टर्स हैं, इन सब से अधिक इंपॉर्टेंट आपका अपना दृढ़ संकल्प है जो आपको हमेशा सक्सेस की ओर लीड करती है, यानी सफलता दिलाने में आपको हेल्प करती है। तो ये बात आपको माइंड में पूरी तरह फोकस करना चाहिए, या फिर माइंड में पूरी तरह बैठा लीजिए आप लोग कि आपके द्वारा किया गया आपका अपना दृढ़ संकल्प ही सफलता की ओर आपको ले जाने में क्या होगा, एक सहायक भूमिका निभाएगा। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। ये सब कुछ क्यूआर कोड हैं जिसके माध्यम से आप हमसे आसानी से कनेक्ट हो सकते हैं और कुछ नहीं करना है, आपको केवल स्कैन करके चीजों से कनेक्ट हो सकते हैं। ये आपका यूट्यूब है, ये आपका है टेलीग्राम, ये फेसबुक और ये है आपका प्ले स्टोर, जहां से आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ऑनलाइन क्लासेस से जुड़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आज के न्यूज़ जो है ये बात किया गया, किया जा रहा है यूएस और पाकिस्तान से रिलेटेड न्यूज़ है ये, है ना। क्या है आइए ध्यान से देखते हैं हम लोग क्या कह रहा है। बहुत शानदार चीजें हैं, ध्यान दीजिएगा। यूएस व्यू, हाँ क्या लिखा है देखिए, US views, US United States prosperous and democratic, यानी अमेरिका की जो व्यूज है, उनकी जो विचार है वो है प्रॉस्पेरस। किस रूप में है, तो यहाँ पे टाइटल दिया आपका प्रॉस्पेरस एंड डेमोक्रेटिक, ठीक है, मतलब समृद्ध एंड लोकतांत्रिक, ठीक है। उसका मतलब क्या होता है, समृद्ध, और ये हो गया लोकतांत्रिक। Pakistan as critical to its interest, क्रिटिकल का मतलब यहां पर कई सेंस में यूज करते हैं। कई बार क्रिटिकल का मतलब इंपॉर्टेंट के अर्थ में होता है और क्रिटिकल का मतलब आलोचना के अर्थ में होता है, ठीक है। तो ये लिखा है US views prosperous and democratic Pakistan as critical to its interest, White House after, ध्यान दीजिए यहां पर, leadership changes in Pak army, ठीक है। यानी व्हाइट हाउस जो अमेरिका में है, है ना, उनका भी जो मतलब कुछ इससे मंतव्य दिया जा रहा है, क्या जो पाकिस्तान में आर्मी को लेकर के कुछ बदलाव वहां किए गए हैं उसके अकॉर्डिंग या उस पर आधारित, ठीक है। अब क्या है इसको ध्यान से देखिएगा। Pakistan army general Sahir Shamshad Mirza on Sunday. देखिए Grammar के नियम से कुछ चीजों पर बात करें तो जितने भी आपके वीक्स या मंथ्स के नेम आते हैं तो उसके साथ साथ अलग अलग प्रीपोजिशन यूज करते हैं हम लोग। जैसे महीना का नाम यानी मंथ के नेम जब दिया रहेगा जनवरी फरवरी तो वहां पे इन लगाते हैं आप, लेकिन वीक्स के नाम जब आता है तो वहां पे क्या करते हैं, ऑन का यूज करते हैं। लेकिन एक चीज और ध्यान रखिएगा, अगर मंथ के नाम के साथ कोई इवेंट जोड़ दें, कोई घटना जोड़ दें, तो वहां भी प्रीपोजिशन इन का यूज ना करके ऑन का यूज करते हैं। ये चीज ध्यान रखना है आपको, ठीक है। टुक चार्ज, जब कोई भी इंसान अपना पद ग्रहण करता है तो उसके लिए स्पेशल फ्रेज का यूज करते हैं हम लोग, टेक चार्ज का यूज करते हैं। टेक चार्ज का मतलब ही होता है पद ग्रहण करना। ये छोटे छोटे फ्रेजेस को आपको भी ध्यान रखना है, ठीक है। टेक चार्ज मीन्स क्या होता है, पद ग्रहण करना होता है। टुक चार्ज है ना, as the chairman joint chiefs of staff committee after his predecessor. Predecessor का मतलब होता है उसके पहले वाले जो आ, लोग थे उसके बारे में बात कर रहा है, है ना। तो प्री मतलब होता है पहले और डिसेसर मतलब इसको आप कह सकते हैं जिसे उत्तराधिकारी होता है सक्सेसर जो बाद वाला होता है, आप प्रीडिसेसर मतलब पहले वाला, ठीक है। यहां लिख सकते हैं पहले का या पहले वाला। General retired Nadeem Raza hung up his boots, है ना, अ डे अर्लियर। बहुत ही शानदार फ्रेज का यहां यूज किया है। वो फ्रेज क्या है, हंग अप हिज बूट्स। ये फ्रेज बनता है हैंग अप हिज बूट्स, इसका मतलब होता है टू रिटायर, यानी सेवानिवृत्त होने के अर्थ में इसको यूज करते हैं हम लोग, हंग अप हिज बूट, सेवानिवृत्त होना, ठीक है, रिटायर होना। और रिटायर को हम लोग English में बोलते हैं सुपर एनुएटेड। क्या इसको मीनिंग बोलते हैं, सुपर एनुएटेड या एनुएट। इसका मतलब होता है सेवानिवृत्त होना। तो बहुत ही शानदार ये लाइन है, इसको ध्यान रखना है आपको। और यही देख रहे हैं फोटो आप लोग, है ना, ये जो है आपके, ठीक है, देखिए क्या लिखा है, in this photo newly appointed chairman of the joint chiefs of staff committee general Sahir Shamshad Mirza, ये यहां बैठे हुए हैं और ये हैं आपके पाक के प्रधानमंत्री, ठीक है। तो इस पर यह आधारित न्यूज था, है ना। आगे बढ़ते हैं, क्या कर रहा है इसमें और ध्यान दीजिएगा, यहां लिखा हुआ है कुछ कुछ चीजों को मेन फोकस करते चलना है आप लोगों को, है ना। पाकिस्तान आर्मी अंडरगोइंग, सब लिखा है, with the Pakistan army undergoing a major leadership change.
जब किसी बड़े बदलाव को आप करते हैं तो वहां पर एक शब्द यूज करते हैं अंडरगोइंग शब्द का, ठीक है। तो ये लिखा है with the Pakistan army undergoing a major leadership change the US has said that, है ना, it views a prosperous and democratic, यानी यूएस का जो व्यूज है वो क्या है, किस रूप में, prosperous and democratic Pakistan as critical to, as critical to its interest, मतलब उसका जो इंटरेस्ट है उसको लेकर के बात की जा रही है, किस रूप में, प्रॉस्पेरस एंड डेमोक्रेटिक को लेकर के। And it wants to continue, देखिए दो चीज ध्यान रखिए यहां पर, वांट के साथ हम लोग किसका यूज करते हैं, इन्फिनिटी का यूज करते हैं, लेकिन वही लिखा है फिर कंटिन्यू वर्किंग, और कंटिन्यू के साथ हम लोग किसका यूज करते हैं, कंटिन्यू के साथ हम लोग यूज करते हैं जीरन का, है ना, यानी वर्ब का चौथा रूप आता है, ध्यान रखिएगा। तो ये सब Grammar के नियम है जिसका ध्यान रखना है आप लोगों को। तो वांट हो गया, विश हो गया, ट्राई हो गया, डिसाइड हो गया, ये सब ऐसे Grammar के शब्द हैं, मतलब, अ, वो शब्द हैं जिसके साथ हम लोग किसका यूज करते हैं, इन्फिनिटी का यूज करते हैं। लेकिन इधर अगर बात करें आप, कंटिन्यू हो गया, डिनाई हो गया, स्टार्ट हो गया, है ना, स्टॉप हो गया, इन सब के साथ क्या करते हैं आप लोग, जीरन का यूज करते हैं। तो Grammar के कुछ ऐसे शब्द हैं, नियम है जो आपको ध्यान रखना है। With Islamabad to promote stability in the region, ठीक है, क्या कह रहा है इस पूरे का मतलब समझिएगा। Pakistan army undergoing a major changes, यानी वहां जो है पाकिस्तान आर्मी में क्या हो रहे हैं, काफी मेजर बदलाव, काफी मेजर चेंजेस किए जा रहे हैं। किस लिए भाई, द यूएस हैज सेड, अमेरिका ने कहा है it views a prosperous and democratic, यानी उसका जो मंतव्य है वो काफी प्रोस्पेरस और लोकतांत्रिक, अ, मुद्दों को लेकर है। As critical to its interest, मतलब अपने हितों के लिए, है ना। एंड इट वांट्स टू, और वो चाहता है क्या, continue working with Islamabad to promote stability in the region, यानी अमेरिका जो है वो ये चाहता है कि इस्लामाबाद में क्या करें, अपनी चीजों को कंटिन्यू करें ताकि उस जगह पे, उस क्षेत्र में स्टेबिलिटी मेंटेन रहे, यानी कि स्टेबिलिटी कायम रहे, ठीक है ना। आगे देखते हैं क्या है। फॉर्मर आईएसआई चीफ, है ना, फॉर्मर पहले के लिए, general Asim Munir has replaced, replace का मतलब उनको चेंज करके किसी दूसरे को लाया गया है, जनरल कमर जावेद बाजवा, ठीक है, who retired on November 29 after serving two consecutive, ध्यान देखिएगा कॉन्सिक्यूटिव मतलब होता है लगातार, 3 year terms as Pakistan army chief in the coup prone country. Coup का मतलब क्या होता है, कू होता है मिलिट्री के अर्थ में, इसको हम लोग कूप नहीं पढ़ते हैं, कू पढ़ते हैं, ठीक है। कू, कू मीन्स क्या होता है, मिलिट्री, है ना, यानी आर्मी के लिए हम लोग यूज करते हैं कू शब्द। तो अब प्रोन का मतलब क्या होता है, प्रोन का मतलब होता है वल्नरेबल, वल्नरेबल, ठीक है, मतलब जिसे आप आसानी से कमजोर बना सकते हैं उसके लिए यूज करते हैं हम लोग कंट्री। वेयर द मिलिट्री, है ना, विल्ड्स कंसिडरेबल पावर, यानी सत्ता को अपने हाथ में लेने के लिए हम लोग क्या करते हैं, विल्ड पावर यूज करते हैं। ये कोलोकेटेड वर्ड है। विल्ड पावर का मतलब क्या करना, सत्ता को चलाने के अर्थ में या कंट्रोल करने के अर्थ में होता है, ठीक है, क्योंकि W I E L D wield का मतलब होता है शासन चलाना भी होता है, शासन चलाना विल्ड का मतलब, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कुछ ऐसे, कुछ ऐसे जो वर्ड हैं, है ना, इसको आपको ध्यान रखना है यहाँ पर, ठीक है। चलिए ये क्या हो गया, अच्छा ये पूरा का पूरा हट गया था ये। चलिए ठीक है, क्या हमने बोले, शासन चलाना है ना, ध्यान रखिएगा। फिर in matters of security and foreign policy, ठीक है, तो यहाँ पर यही बात किया जा रहा है कि जो फॉर्मर आईएसआई चीफ है जनरल असीम मुनीर, उन्हें रिप्लेस कर दिया गया है, है ना, तो हैज रिप्लेस जनरल कमर जावेद बाजवा, जो रिटायर अभी हुए थे नवंबर 29 को, ठीक है, और कैसे serving two consecutive three year terms, यानी तीन तीन साल के टर्म में ये दो बार इन्होंने सर, अ, अ, सर्विस में काम किया था। और किसमें यह बात कर रहा है, कू प्रोन, मतलब मिलिट्री से जहां पर वल्नरेबल एरियाज है उसके बारे में बात कर रहा है, where the military wields considerable power in matters of security and foreign policy, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा है, श-, अ, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद एक साथ लिखा है Pakistan army general Sahir Shamshad Mirza on Sunday, ठीक है, took charge as the chairman joint chiefs of staff committee C J S C S, है ना, after his predecessor general Nadeem Raza hung up his boots a day earlier. इस लाइन को पहले ही पढ़े थे हम लोग, है ना, आप जानते हैं। चलिए, और ये फ्रेज ध्यान रखिएगा, hung, hung up his boots का मतलब ही होता है किसी पद से क्या होना, रिटायर होना, जिसको हम बोलते हैं सुपर एन्युएट, मतलब रिटायर होने के अर्थ में, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा है, आगे लिखा हुआ है इसमें the United States values our long standing cooperation. Long standing means होता है काफी लंबे समय तक किसी का सहयोग बना रहने के लिए। With Pakistan has always viewed as a prosperous and democratic Pakistan, एक समृद्ध और लोकतांत्रिक पाकिस्तान के बारे में बात कर रहा है, as critical to US interest. White House press secretary Karine Jean Pierre नाम दिया है, told reporters at a news conference. अब यहां पे Grammar का एक नियम याद रखिएगा आप लोग कि जब भी कोई सम्मेलन में कोई इंसान भाग लेता है तो वहां पे यूज करते हैं एट अ कॉन्फ्रेंस। क्या बोलते हैं हम लोग, एट अ कॉन्फ्रेंस बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एट ए कॉन्फ्रेंस या एट अ समिट। समिट का ही मतलब होता है सम्मेलन, है ना, वार्ता के अर्थ में। तो ये प्रीपोजिशन एट आता है और यहाँ पे आर्टिकल भी फिक्स होता है, तो कुछ चीजों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। On, uh, Wednesday, where, uh, when asked about General Munir appointment as the Chief of Staff Pakistan Army. Grammar के दो नियम को यहां से और ध्यान रखिएगा। जैसे मान लिया शब्द रहेगा अपॉइंट, क्या रहेगा अपॉइंट, या रहेगा इलेक्ट, है ना, या रहेगा क्राउन, ठीक है, या रहेगा कॉल, ठीक है। तो इस, इन सारे वर्ड के साथ जब ये वर्ब के रूप में काम करेगा, इसके साथ कभी भी आपको एज का यूज नहीं करना है, है ना, इसके साथ एज का यूज नहीं करना है। कब? जब तक ये सब वर्ब काम करते हैं तब। लेकिन चूंकि यहाँ पर appointment as a noun use किया गया है, इसलिए आगे एज का यूज कर दिया है, है ना, ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो वही कह रहा था यूनाइटेड स्टेट का जो अपना व्यूज था, है ना, क्या कह रहा है, values our long standing cooperation with Pakistan and has always viewed as prosperous and democratic Pakistan, ठीक है। यानी उनका जो सहयोग रहा है लंबे समय तक, वो पाकिस्तान को एक कोऑपरेटिव, है ना, रूप में देख रहा है, किस तरीके से, प्रॉस्पेरस एंड डेमोक्रेटिक पाकिस्तान के रूप में, ठीक है। तो यही चीज यहां पर मेंशन कर रहा था। आगे बढ़ते क्या कर रहा है, the, uh, we look forward to continuing to work with Pakistan, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहां पर एक शब्द दिया है लुक फॉरवर्ड टू, क्या लिखा है यहां पर, look forward to, look forward to, है ना, wait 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 wait, look forward to के साथ हमेशा क्या करते हैं, वी फोर यूज करते हैं। ऐसे और भी टर्म है जैसे विथ अ व्यू टू रहेगा, व्हेन इट कम्स टू रहेगा, ठीक है। तो व्हेन इट कम्स टू हो गया, विथ अ व्यू टू हो गया, लुक फॉरवर्ड टू हो गया, इन सब के साथ वी फोर यानी क्या यूज करते हैं हम लोग, जीरन का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, जीरन का यूज करते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। तो यही चीज है, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए आप लोग। तो we look forward to continuing to work with Pakistan to promote, है ना, stability, prosperity for the people of Pakistan and the region, she said, ठीक है। <clears throat> Relation between the US and Pakistan, अब देखिए बिटवीन के साथ पेयर में क्या आता है, हमेशा एंड आता है, ध्यान रखिएगा। हैव, uh, नोज डाइव्ड, हाँ एक शब्द दिया है, ठीक है, in recent times after former prime minister Imran Khan blamed Washington. देखिए ब्लेम का मतलब क्या होता है, किसी पर आरोप लगाने के अर्थ में। ब्लेम क्या होता है यहां पर, किसी पर आरोप लगाना, दोष लगाना, आरोप मढ़ना, है ना, मढ़ना या दोष लगाने के अर्थ में होता है। फॉर ऑर्केस्ट्रिंग, देखिए ऑर्केस्ट्रिंग का मतलब होता है कि अरेंज करने के अर्थ में, अरेंज करना या एडाप्ट करना, है ना, एडाप्ट इस रूप में होता है। The opposition's no confidence motion, इसको हम लोग बोलते हैं अविश्वास, against him in April this year, ठीक है। तो एक relation between the US and Pakistan have nose dived in recent year after the former prime minister Imran Khan blamed Washington for orchestrating. Nose dive का मतलब होता है कि अच्छे रिलेशन नहीं होने, यानी खराब संबंध स्थापित होना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर।
The US has denied these allegations, और जो एलिगेशन लगाया गया था उसको इन्होंने क्या किया, डिनाई किया है, है ना, अभी आपने देखा। The former cricketer turned political politician, है ना, has claimed the foreign conspiracy was because of his independent foreign policy on Islamabad's ties with countries like China and Russia and funds were being channeled from abroad to oust him from power. किसी को जब हम पद से बाहर निकाल देते हैं, है ना, पद से क्या करना, जबरदस्ती हटा देना, उसको बोलते हैं आउस्ट। क्या बोलते हैं, आउस्ट हिम फ्रॉम पावर, ठीक है। तो यहाँ पे यही सब लिखा है कि the former cricketer turn politician, Imran Khan जो है पहले क्रिकेटर थे, बाद में क्या पॉलिटिशियन बन गए। उन्होंने ऐसा दावा किया है the foreign conspiracy was because of his independent, ठीक है, foreign policy on Islamabad ties with countries, यानी उनकी जो फॉरेन पॉलिसी है उनके साथ टाई हुई है, किसके साथ, चाइना और रशिया के साथ, ठीक है। And funds were being channelled from abroad, और ये जो फंड है ये अब्रोड मतलब उन देशों से चैनल्ड किए जा रहे हैं, मतलब लाए जा रहे हैं, to oust him from power, ठीक है ना। तो ये चीज ध्यान रखना है। मतलब कहने का मतलब ये है कि बाहरी देशों से पैसा मंगा करके, है ना, अपने देशों को और स्ट्रांग करना और मुझे पद से निकालना, ऐसा उन्होंने दावा किया है। किसने, इमरान खान ने, ठीक है। क्या कह रहा है देखिए ध्यान से, लिखा है आगे, <clears throat> हम्म, क्रिटिक्स अक्यूज, क्रिटिक्स मतलब जो आलोचक होते हैं, अक्यूज मिसेस खान, मिस्टर खान यहाँ होना चाहिए, फॉर अ फर्दर जियोपार्डाइजिंग। तो देखिए एक मीनिंग होता है जियोपार्डी, जियोपार्डी मीन्स क्या होता है भाई, डेंजर, खतरा यूज करते हैं हम लोग, जियोपार्डी, ठीक है। The country's economic outlook, outlook means क्या होता है, आउटलुक का मतलब होता है दृष्टिकोण, आउटलुक मीन्स क्या होता है, दृष्टिकोण होता है, या पर्सपेक्टिव बोलते हैं, पर्सपेक्टिव, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाय डैमेजिंग रिलेशंस, किसी भी प्रीपोजिशन के बाद जो वर्ब का यूज करते हैं वो हमेशा जेरेंडियल फॉर्म में होता है। Uh, with the US, IMF and other international partners on whom cash strapped Pakistan dependence for financing. देखिए यहाँ क्या लिखा है, कैश स्ट्रैप्ड, यानी यहाँ पर पाकिस्तान के बारे में ऐसी बात की जा रही है कि वो फंड को लेकर के, यानी फिर जो चीजें हैं फिनेंशियली वो किसी दूसरे देशों पर क्या है, डिपेंडेंट है, ठीक है ना। तो यही चीज यहाँ पे कह रहा था। तो अल्टीमेटली आपने देखा कि पाकिस्तान में हो रहे जो फेरबदल हैं आर्मी को लेकर के, इस पे अपना व्यूज रखते हुए अमेरिका ने क्या कहा है, अमेरिका ने पाकिस्तान को एक प्रॉस्पेरस और बताइए डेमोक्रेटिक कंट्री बताया है, और अपने जो रिलेशन है लंबे समय तक, ठीक है ना, उसको लेकर के बात की है। और साथ ही साथ ये भी कहा है कि अमेरिका का अगर साथ रहा तो वहाँ जो चीज़ें हैं उस रीजन में, यानी इस्लामाबाद में क्या होगा, स्टेबिलिटी मेंटेन रहेगा, बना रहेगा, ठीक है। तो इसी पे आधारित ये NEWS ANALYSIS था। उम्मीद है चीज़ें बेहतर लगी होंगी आपको, और इसे अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए ताकि और से अधिक से अधिक बच्चे जुड़ सके यहाँ पर और सब लोग इसका लाभ उठा सके। तो आज के इस सेशन में फिलहाल इतना ही रखते हैं हम लोग, है ना।
आपको इस सेशन में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर अगले क्लास में यानी कल। Thank you so much.